नमस्ते भाई, आज हमारे साथ हैं वंशिका जी, डॉटर ऑफ राधा कृष्ण। और राधा इनकी माता जी का नाम है और कृष्ण इनके पिताजी का नाम है और वंशिका जी इनका नाम है। और बड़ा धार्मिक सा माहौल है। <laughs> इन्होंने अपना इंट्रोडक्शन भी जो है हमें इसी तरीके से दिया था, मुझे बड़ा अच्छा लगा।
जी।
तो मैंने कहा कि सेम फ्लो में आपके साथ डिलीवर होना चाहिए। इनकी SSC CGL 2023 के थ्रू ASO in CSS की पोस्ट मिली है दिल्ली में, और ये इनका सेकंड अटेम्प्ट था सीजीएल में।
जी।
तो सेकंड अटेम्प्ट में ही इन्होंने अपनी ड्रीम पोस्ट को हासिल किया है। हालांकि ये भी एक प्रॉपर यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं और ये जॉब करते हुए यूपीएससी की तैयारी भी साथ-साथ करेंगी। एक गर्ल student हैं जिनको मैथ्स, जिनकी इतनी बहुत ज्यादा कोई अच्छी नहीं थी, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। फिर उसके बाद कैसे अपनी मैथ्स सुधारी, इंग्लिश में सुधार किया, पूरा सिलेबस पढ़ा। और ये रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट से हैं जहाँ पे उस वहाँ पे लड़कियों को बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाता। उसके बावजूद भी इनके फादर ने इनको बहुत सपोर्ट किया और उन्होंने बहुत छोटी सी एज में ASO in CSS की पोस्ट ली है, बहुत बड़ी बात है। तो ये अपनी सारी स्ट्रेटजी, अपना मोटिवेशन आपके साथ शेयर करेंगी। ये वीडियो, अ, नए स्टूडेंट्स के लिए भी और खासकर गर्ल स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो सबसे पहले कि किस बात ने आपको मोटिवेट किया SSC CGL की तैयारी करने में और कैसे पता लगा इस एग्जाम्स के बारे में?
जी, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि गर्ल्स के लिए मोटिवेशन जो होता है अपने माँ-बाप का सपना होता है।
हम्म।
मेरे माँ-बाप ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है इसके कर, ये तैयारी करने के लिए। बाकी ये था कि मुझे भी कुछ करना है लाइफ में, क्योंकि ये होता है कि गर्ल्स है तो शादी कर दीजिए, ये होता है।
हम्म।
लेकिन मुझे शादी नहीं करवानी थी इतनी जल्दी। ये है कि शादी करने के बाद लड़की का कोई फ्यूचर नहीं रह जाता है जल्द ज़्यादा से। तो अपनी अपने दम पे जितनी तैयारी कर सकते हैं वो करनी है।
हम्म। हम्म।
और घर वालों ने भी मुझे बहुत सपोर्ट किया है, मेरे भैया ने भी मुझे बहुत सपोर्ट किया है। और मैंने मेरे पापा को मतलब मंदिर में सर झुकाते हुए देखा है सिर्फ मेरे लिए कि मेरा फ्यूचर अच्छा बने।
हम्म।
तो ये बात मुझे बहुत मोटिवेट करती थी करने के लिए, पढ़ने के लिए।
हम्म।
तो ये था कि गर्ल्स को तो ज़्यादा मोटिवेशन की इतनी ज़रूरत भी होती नहीं है कि घर घर में जितनी सिचुएशन देखती हैं वो अपने आप मोटिवेशन मिल जाता है।
हम्म। हम्म। बहुत अच्छी बात की। गर्ल्स के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो उनका मोटिवेशन फैक्टर है वो उनके खुद के माँ बाप ही हैं।
जी। जी बिल्कुल।
लड़के के ऊपर तो खैर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन लड़कियों के लिए उनके माँ बाप सबसे पहले हैं।
जी। बहुत सबसे प्रायोरिटी पे माँ बाप का सपना ही होता है, बिल्कुल।
हम्म।
जी सर।
जब आपकी SSC CGL की जर्नी जब शुरू हुई तो किस सब्जेक्ट ने आपको सबसे ज्यादा परेशान किया?
सर सबसे ज़्यादा मुझे स्टार्टिंग में तो मुझे मैथ्स ने परेशान किया था, क्योंकि मुझे मैथ्स में ये था कि मुझे अरिथमेटिक में प्रॉफिट का पी और लॉस का एल भी नहीं आता था, ना ही मुझे कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट में डिफरेंस का पता था कि क्या होता है क्या नहीं।
हम्म।
मैंने यूट्यूब पे सर्च किया, फिर आपका आपकी यूट्यूब क्लासेस देखी मैंने, तो आपके कॉन्सेप्ट को पढ़ के मतलब ये लगा कि अलग ही कंटेंट है।
हम्म।
अगर क्वेश्चन चाहे कितना भी बड़ा हो, तीन लाइन का हो, चार लाइन का हो, लेकिन आप ऐसे तरीके से कराते थे कि हाँ सामने जो क्वेश्चन बनाने वाला है वो भी देखेगा कि क्वेश्चन तो ठीक बनाया था, आंसर सेकंड से निकल गया। तो ये मैंने देखा कि आपके जो कॉन्सेप्ट है, आपके जो तरीके हैं वो बिल्कुल डिफरेंट थे।
हम्म। हम्म।
जैसे कि मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी, जो क्वेश्चन सक्सेसिवली एडेड और सब्ट्रैक्शन का था कि वो सीरीज में ही बना रहे, तो आ, उसका आपका जो सॉल्यूशन था वो सबसे डिफरेंट था। मैंने उसका सॉल्यूशन यूट्यूब पे सभी ऑलमोस्ट सभी टीचर से पढ़ के देखा, लेकिन टाइम ज़्यादा लगता था, लेकिन आपका जो कॉन्सेप्ट था वो काफ़ी अच्छा था, सेकंड्स में हो जाते थे।
हम्म।
और बाकी स्पीड आपके कॉन्टैक्ट जो आपने यूट्यूब पे डाल रखा है, mock mock test, practice session थे, मॉक टेस्ट थे, वो मैंने सारे देखे हैं और दो तीन बार देखे हैं।
हम्म। Practice session, mock test. हम्म।
प्रैक्टिस लगाती थी एग्जाम से पहले और उससे मोटिवेशन भी मिलता था कि हाँ हो जाएगा, स्पीड में ही हो जाएगा और काफ़ी टाइम भी बच जाएगा और सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाएंगे।
हम्म।
फिर आपका जो यूट्यूब चैनल था मैथ्स वंडर इन सेकंड, वो बहुत हेल्पफुल रहा है।
हम्म।
मैं ये सोचती हूँ कि मैथ्स कोई शॉर्ट्स में कर सकता है, मतलब जीएस तो देख लेते हैं, इंग्लिश के कोई टॉपिक रिवाइज कर लेंगे, लेकिन मैथ्स हम शॉर्ट्स में कैसे देख सकते हैं, वो आपके मैथ्स वंडर इन सेकंड से पता चला है।
हम्म।
सारे कॉन्सेप्ट बहुत जल्दी रिवाइज हो जाते थे। तो मैथ्स का फियर तो आपके प्रैक्टिस सेशन ने बिल्कुल ही निकाल दिया था कि ये हो गया था।
हम्म।
मैं मॉक देती थी तो मेरे पंद्रह मिनट दस मिनट बच जाते थे, लास्ट में आके ऐसा ऐसा मोटिवेशन आ गया था आपके प्रैक्टिस सेशन देखने के बाद।
हम्म। हम्म।
तो ये था कि मैथ्स तो आ, हो गया था आपके यूट्यूब से प्रैक्टिस करके।
हम्म। तो मतलब बेसिकली हमने आपको मैथ्स के सवालों को उड़ाना सिखाया है।
तो ये था, बिल्कुल उड़ाना सिखाया है, तीर पे बिठा के बिल्कुल उड़ा दिया है, ऐसा कराया आपने।
<laughs>
<laughs> टेंशन हटा दी है कि हाँ स्पीड में हो जाएगा।
हम्म।
जी
अच्छा, जो प्रैक्टिस सेशन है, अ, जैसे होते थे, मैं मॉक टेस्ट कराता था 25 सवालों का, लेवल होता है उनमें, और मेरा एक्सप्लेनेशन भी एकदम टॉप नॉच होता है कि आपको होना चाहिए, दम होना चाहिए, तभी आपको।
जी जी बिल्कुल सर। जी बिल्कुल
कितनी दिक्कत आई आपको प्रैक्टिस सेशन देखते समय?
सर, प्रैक्टिस सेशन देखते समय स्टार्टिंग में लगा था कि हाँ क्वेश्चन मतलब हल्के नहीं ले रखे हैं, ये नहीं है कि जो छोटे मोटे क्वेश्चन है वो जल्दी करवा रहे हो आप, ऐसा नहीं था।
हम्म। हम्म।
क्वेश्चन अच्छे थे, स्टार्टिंग में लगता था कि थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन वही क्वेश्चन तो डिमांड है आजकल क्वेश्चन पेपर में, तो आप करवाते थे तो बहुत ये लगता था कि हाँ यही जो है, जो जिसकी भूख थी वो यही क्वेश्चन है, और वो बहुत आप इजीली करवा रहे थे और बहुत शॉर्ट तरीके से करवा रहे थे, तो बहुत मतलब हो रहे थे वो क्वेश्चन आराम से हो रहे थे।
हम्म। हम्म। कितना समय लग गया आपको पूरा मैथ्स तैयार करने में, अर्थमेटिक एडवांस?
सर स्टार्टिंग से जी
मतलब बिल्कुल जीरो से अच्छी स्पीड तक बनाने में।
जी स्टार्टिंग से मैं ये करती थी कि अरिथमेटिक और एडवांस की जो दोनों क्लासेस एक दिन देखती थी, मतलब दोनों ही एक साथ लेके चलती थी, तो मेरा चार पाँच चार महीने में, पाँच महीने में हो गया था, लगभग साढ़े चार महीने में हो गया था बेसिक।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद से फिर मैंने यूट्यूब से स्टार्ट करा और फिर मैंने बुक ली थी तिहत्तर सौ जो राकेश सर की, क्योंकि मुझे उस टाइम पे उसी का पता था, तो मैंने वो बुक ली थी और मेरे लिए हेल्पफुल रही।
हम्म।
उसके बाद स्पीड नहीं बन पा रही थी, फिर मैंने आपका यूट्यूब पे वो देखा तब से मैथ्स के क्वेश्चन होने लगे थे। फिर प्रैक्टिस ये है कि अपने पे डिपेंड करनी है कितनी स्पीड, कैचिंग पावर कितनी है अपनी। अगर किसी की कैचिंग पावर ठीक है तो वो स्पीड जल्दी बढ़ा लेगा, किसी की कम है तो वो स्पीड में टाइम लगेगा।
हम्म। हम्म।
तो ये है कि स्पीड में अगर आपके यूट्यूब सेशन, प्रैक्टिस सेशन देखेंगे तो स्पीड बहुत जल्दी बढ़ जाएगी।
हम्म। हम्म। क्योंकि SSC CGL एक ऐसा एग्जाम है इसमें आपको कितनी नॉलेज है, कितना आपको आता है वो मैटर नहीं करता, आपकी स्पीड कितनी तेज है वो बहुत मैटर करता है।
मैटर नहीं करता जी।
क्योंकि एग्जाम हॉल से अगर आप 50 लड़कों को जेन्युइनली पूछो ना कि कैसा हुआ, तो कहेंगे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हुआ, लेकिन एक्चुअल में अगर आप उनसे पूछोगे, उनके दिल पे हाथ रख के, तो कहेंगे यार आता तो था, अगर 15 मिनट आधा घंटा और मिल जाता ना तो पूरा कर लेता, क्योंकि उनकी स्पीड कम थी, वो पूरा पेपर एक्चुअल में देख ही नहीं पाए। तो जब भी पेपर थोड़ा टॉप नॉच आता है ना एक्सपेक्टेशन से ऊपर, तो सबसे ज्यादा बच्चों को परेशान उनकी स्पीड करती है, क्योंकि आता सबको है लेकिन टाइम मैनर में करना होता है, टाइम लिमिट में, उसमें बच्चे जो है मार खाते हैं। अच्छा, इंग्लिश आपने कैसे तैयार करी?
सर मैंने इंग्लिश है जयदीप सर से करी है। जयदीप सर का मैंने बैच लिया था, मेरे भैया ने ही लेके दिया था, मुझे इतना पता नहीं था।
कॉम्बो में लिया था आपने?
जी हाँ जी, नहीं, डिफरेंट डिफरेंट लिया था, सेपरेट लिया था।
हम्म, ओके।
तो वहाँ से मैंने स्टार्ट किया था और पढ़ने के बाद मतलब मज़ा आने लग गया इंग्लिश में कि हाँ बहुत अच्छी इंग्लिश है और बहुत मज़े मज़े में सीखा। ये नहीं है कि हमारे सर पे प्रेशर है और पढ़ रहे हैं, इंग्लिश बहुत डिफ़-, डिफ़िकल्ट है, ऐसा नहीं था। जयदीप सर से पढ़ के ऐसा लगा था कि हाँ बहुत ईजीली हो जाएगा, बस कंटिन्यूटी के साथ पढ़ते रहो, अपना हंड्रेड परसेंट दो समझने में।
हम्म। तो जैसे जयदीप सर ने पढ़ाया इंग्लिश में, आपने उसके नोट्स बनाए थे पूरे बैच के?
जी। जी, मैंने बिल्कुल एक एक नोट्स बनाए थे। अगर सर ने, वो होता है कि सर बॉक्स बनाते थे और ऐसे बना के टिक बना के होता था, या फिर किसी पे क्रॉस कर देते थे कि गलत है तो गलत। मान लो ये है कि एरर कराते थे तो एक रॉन्ग क्वेश्चन कराते थे, एक सही क्वेश्चन कराते थे, तो मैं रॉन्ग भी लिखती थी और राइट भी लिखती थी।
हम्म।
तो मेरी जो नोट्स हैं वो बिल्कुल रेड, ब्लैक, वाइट, जो रेड है, ब्लू है, सब कुछ हो रखे हैं।
हम्म।
मैंने बिल्कुल प्योरिटी से अपने नोट्स बनाए थे। और उसका फ़ायदा क्या होता है कि एग्ज़ाम टाइम में हमें बहुत जो लोड होता है एग्ज़ाम टाइम पे कि रिवीजन कैसे करें एक सब बहुत क्विकली, वो, वो लोड बहुत कम हो जाता है अगर हम स्टार्टिंग में ही अपने नोट्स बहुत अच्छे से बना लेते हैं तो।
हम्म। हम्म। इसके अलावा आपने खुद से सेल्फ प्रैक्टिस के लिए क्या किया इंग्लिश में?
सर सेल्फ प्रैक्टिस के लिए मैं मॉक टेस्ट लगाती थी इंग्लिश के।
हम्म।
मॉक टेस्ट से ये है कि हमारी वोकैब भी बहुत याद हो जाती थी। मान लो कोई क्वेश्चन गलत हो गया और फिर उसको हम एनालाइज करते थे तो वो हमारे माइंड में बिल्कुल फिट हो जाता था कि हाँ भाई ये गलती करी है, और आगे से वो गलती नहीं होती थी।
हम्म। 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 जीएस कैसे प्रिपेयर किया आपने?
सर जीएस ये है कि मैथ्स, इंग्लिश और जितना टाइम हम मैथ्स, इंग्लिश को, रीजनिंग को देते हैं, जीएस वो सारे इंक्लूड कर लेती हैं, क्योंकि बहुत टाइम कंज्यूमिंग होती है जीएस बहुत।
<laughs> बहुत वास्ट भी है।
तो ये है कि अगर हमें रैंक बनानी है या फिर कुछ करना है तो हंड्रेड परसेंट तो देना पड़ेगा। एक एक क्वेश्चन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैंने स्टार्टिंग से ही खान सर हैं यूट्यूब पे, उनकी क्लासेस हैं, तो मैंने यूट्यूब से पढ़ा है उनका कंटेंट।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, बायो भी करा रखी है उन्होंने सारे, मतलब जीएस के जितने भी स्टैटिक और जो जितने भी कंटेंट है वो सारा खान सर से करा है।
हम्म।
बाकी जो मैंने करंट अफेयर किया था वो उत्कर्ष क्लासेस से किया था, कुमार गौरव सर से, वो बहुत हेल्पफुल था।
हम्म।
ये होता है।
अच्छा, तैयारी पूरी कर ली, सिलेबस पूरा हो गया, लेकिन ये काफ़ी नहीं है।
जी जी बिल्कुल सर।
इसके बाद आता है मॉक टेस्ट। तो आपने कितने मॉक टेस्ट सॉल्व करे और एक मतलब फ्रेशर बच्चे को जिसने जस्ट सिलेबस पूरा किया है, मॉक टेस्ट किस तरीके से अटेम्प्ट करने चाहिए?
सर मैं अपना बताऊं तो मुझे पहले सिलेबस इतना नहीं पता था, तो मैं मॉक टेस्ट स्टार्टिंग से ही देती थी।
हम्म।
मेरा सिलेबस कंप्लीट हुआ भी नहीं था तो मैं तब से देती थी।
हम्म। अच्छा।
मेरे मार्क्स चाहे हंड्रेड से कम आते थे मेरे, लेकिन मैं कभी डीमोटिवेट नहीं हुई क्योंकि मुझे पता था मैंने सिलेबस नहीं करा है।
हम्म।
मॉक टेस्ट का फ़ायदा ये है सबसे पहले कि जो क्वेश्चन गलत होते हैं फिर वो हम दोबारा गलत नहीं करते, वो याद हो जाते हैं कि हाँ हमने ये मिस्टेक करी है, अगर हम एनालाइज ठीक से करें तो।
हम्म।
और मैं ये भी कहूँगी कि आपने सिलेबस कर लिया है तो वो अभी काम फिफ्टी परसेंट हुआ है।
हम्म।
बिल्कुल, अगर हम सिलेबस करके बैठ रहे हैं कि हाँ मैं सिलेबस कर रहा है और एग्जाम हो जाएगा तो ऐसा नहीं। मैंने बहुत बच्चे देखे हैं जो ये सोचते हैं कि मैंने सिलेबस कर लिया है अब हो जाएगा मेरा एसएससी क्योंकि मैंने सिलेबस में जी जान लगा दी। ऐसा नहीं है, वो फिफ्टी परसेंट काम हुआ है।
हम्म।
ट्वेंटी परसेंट होती है हमारे प्रैक्टिस सेशन कि हम खुद से कितनी प्रैक्टिस नोट्स रिवाइज कर रहे हैं। ये भी बात है कि practice makes a man perfect, तो प्रैक्टिस करनी होती है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद बचा थर्टी परसेंट, वो सारा का सारा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो होता है हमारा मॉक टेस्ट, क्योंकि वो हमारी गलती भी बताता है, हमारा आईना होता है मॉक टेस्ट।
हम्म। हम्म। अच्छा, पेपर वाले दिन जैसे आपने टीयर फर्स्ट तो क्वालिफाई है, टीयर सेकंड में जैसे सेक्शन फर्स्ट में मैथ्स है और आपका रीजनिंग है, पहले कौन सा सेक्शन अटेम्प्ट करते थे?
जी।
ये आपने एग्जाम में जाकर डिसाइड किया कि पहले घर से ही मन बना के गए थे कि पहले ये सेक्शन अटेम्प्ट करना है?
नहीं सर, मैं जब से स्टार्टिंग, जब से मैंने प्रिपरेशन करी है तब मैं बहुत से तरीके अपना के देखे, जैसे कि भाई अपना प्री है क्वेश्चन, उसमें चार सेक्शन आते हैं, तो मैंने सारे तरीके अपना के देखे हैं कि एक एक दिन मैंने ये देखा कि पहले जीएस करती हूँ, पहले इंग्लिश करती हूँ, लेकिन जो हमारे कंफर्ट जिसमें लग रहा है, जिसमें हम सही कर रहे हैं, वही बार बार आप उसी को सबसे पहले करोगे।
हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म।
तो मैं जब भी मॉक टेस्ट स्टार्ट करती थी तो मेरा हाथ सीधे मैथ पे जाता था, स्टार्ट पे मैथ मैथ पे जाता था, मैथ्स के क्वेश्चन मैं पहले कर लेती थी।
हम्म। स्टार्टिंग में मैथ्स से ही।
फिर इंग्लिश का ये था कि मैं पाँच मिनट के अंदर अंदर इंग्लिश कर लेती थी। और हाँ ठीक थी, अ, बाकी जो वोकैब थी उसमें थोड़ी दिक्कत थी, वो बाद में मैंने ठीक कर ली थी।
हम्म, आपकी इंग्लिश पहले से अच्छी थी। हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर जीएस का था। जीएस में ये है कि अगर आपको आता है तो ठीक है, नहीं आता तो हटाइए क्वेश्चन, ये था।
हम्म।
तो मेरी तीन मिनट मैक्सिमम लगती थी, तीन या तीन मिनट लगती थी।
अब पूरा जीएस आप एक ही राउंड में करते थे, दोबारा नहीं देखते थे उसे?
बिल्कुल एक राउंड नहीं नहीं, क्योंकि ये हो पता लग जाता है कि क्वेश्चन आ रहा है हमें या नहीं, क्योंकि तुक्के तो लगाने ही नहीं होते थे इतने, तो ये पता होता था कि हाँ ये क्वेश्चन हो जाएगा तो करो, नहीं होगा तो साइड करो, क्योंकि जो टाइम बचेगा वो आप मैथ्स में दीजिए, रीजनिंग में दीजिए, क्योंकि वहाँ पता है कि हमारा कॉन्सेप्ट सीख रखा है, बस कैलकुलेशन का फेर है, कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक हो जाती है टाइम के टाइम कम की वजह से, तो वहाँ अपना टाइम लगाइए।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
जी ये होता था।
अच्छा, अब जो है एसएससी में आया मेंस में कंप्यूटर वाला सेक्शन, क्वालिफाइंग करना कंपलसरी, कंप्यूटर में फेल मतलब आपकी शुरू की पूरी मेहनत खराब हो जाएगी।
कंप्यूटर आपने कैसे तैयार किया? और इस बार का तो पेपर आसान आया है, पिछली बार कहानी एकदम अलग थी।
जी। जी।
पिछली बार तो लोगों को 18-20 नंबर भी नहीं आ पा रहे थे, बहुत बच्चे ने कंप्यूटर अच्छा स्कोर था और कंप्यूटर की वजह से नहीं हो पाया।
जी, बहुत बच्चे रहे हैं जिनका कंप्यूटर की वजह से रह गए। जी।
आपने कैसे तैयार किया कंप्यूटर और इन बच्चों को कैसे करना चाहिए?
जी, मैंने कंप्यूटर मेरा स्टार्टिंग में मुझे कुछ नहीं पता था कंप्यूटर का। मुझे कंप्यूटर का नाम सुन के सच में सर में दर्द हो जाता था कि कंप्यूटर मुझसे याद होता ही नहीं है।
हम्म।
फिर स्टार्ट फिर मैंने बैच लिया था, कैरियर will पर ही है, यतेंद्र सर हैं, उनका मैंने 21 में बैच लिया था।
हम्म। हम्म।
वो मैंने बिल्कुल सीरियसली मैंने उनके नोट्स भी बनाए हैं कंप्यूटर के, और मेरे लिए अब तक की जर्नी में बहुत हेल्पफुल रहे हैं मेरे लिए।
हम्म। अच्छा, कितना, कितने घंटे पढ़ा था आपने कुल कंप्यूटर पेपर देने से पहले?
कंप्यूटर सर, सर जो मैंने प्री में ट्वेंटी टू के मेंस में देखा था कि क्वेश्चन काफ़ी अच्छे आ रहे थे, तो दिल में कहीं डर था कि छोड़ना नहीं है अब की बार, पहले जितना लाइटली ले लिया वो ले लिया, लेकिन अब की बार नहीं छोड़ना।
हम्म। हम्म।
तो ये था कि सुबह सुबह टाइम मिला तो एक घंटे डेढ़ घंटे दे दिया।
कंप्यूटर को।
जी।
अच्छा, टाइपिंग जैसे है एसएससी में और डी टाइपिंग टेस्ट होता ही है, आपकी टाइपिंग स्पीड आपने अपनी कैसे सुधारी, मतलब कितने समय दिया आपने टाइपिंग को?
जी। जी। जी, मैं मैंने अ, वहाँ कंप्यूटर सेंटर जो होते हैं रेवाड़ी में ही था, मेरी जहाँ पीजी थी वहाँ पे ही था, वहाँ मैं जाती थी।
हम्म। हम्म।
एक घंटे में प्रैक्टिस करके आती थी, कभी आधा घंटा, मोस्टली एक घंटा लगता था अपने प्रैक्टिस में।
एक घंटा डेली प्रैक्टिस करते थे।
जी हाँ, लेकिन कुछ महीने, चार पाँच महीने मैंने करा था, क्योंकि मैंने पहले CHSL का एग्ज़ाम दिया था तो उसमें थर्टी मांगते हैं स्पीड, तो उतनी, हाँ थर्टी फाइव मांगते हैं, तो उतनी मेरी स्पीड नहीं थी, तो बस वो था कि उसमें स्पीड बढ़ानी है।
हम्म, थर्टी फाइव। हम्म।
मैंने पहले जितना भी, जितने भी मंथ दिया है, दो तीन महीने जितने भी दिया है, फुल डेडिकेशन के साथ दिया था कि हाँ भाई टाइपिंग स्पीड करनी है।
हम्म।
बाकी घर आके बाद में कुछ भी कोई वर्ड्स बोलता कि वंशिका भी कोई नाम बोलेगा तो माइंड में ऐसा था कि वंशिका कीबोर्ड पे टाइप कर रहे हैं, ऐसा ऐसा हो जाता था।
अच्छा।
मतलब फुल डेडिकेशन होनी चाहिए, किसी काम को कर रहे हैं तो अपना हंड्रेड परसेंट देके करना चाहिए।
हम्म। 4 से 5 महीने आपने टाइपिंग की, बाद में आपकी स्पीड कितनी आ गई?
जी। उसकी स्पीड मेरी थर्टी एट थर्टी फाइव तक पहुंच गई थी।
हम्म।
बाकी फिर मैंने बिल्कुल छोड़ दिया था। एग्ज़ाम आता था तो मैं पंद्रह बीस दिन पहले स्टार्ट करती थी, तो स्पीड थर्टी एट के लगभग मेरी रहती थी।
हम्म। अच्छा, कुछ क्वेश्चंस बच्चों ने भी भेजे हैं। अच्छा, तैयारी करते समय कभी ये मन में आया कि यार बहुत कंपटीशन है, वैकेंसी इतनी कम है, 8000 वैकेंसी है, 9000, 10000 वैकेंसी है सीजीएल में, और 20-25 लाख फॉर्म जाते हैं, टाइम भी हो रहा है, तैयारी करते हुए एक अटेम्प्ट भी 2022 वाला नहीं हो पाया है, तो कैसे डील किया इस प्रेशर को?
जी।
हम्म।
अगर हम एक दिन भी ये अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो हमारे मन में खुद ही आ जाएगा कि हमने टाइम वेस्ट किया है। मुखर्जी नगर में वहाँ बच्चे रात को लाइब्रेरी में पढ़ रहे हैं, जग रहे हैं, तो आप उनसे पीछे जा रहे हो सेकंड सेकंड के हिसाब से।
हम्म।
तो ये था कि मन में कोई वो नहीं होना चाहिए कि मैंने एक सेकंड कुछ अपना टाइम वेस्ट कर दिया। अपना टाइम वेस्ट मत करो। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि आप बोरिंग फील कर रहे हो तो अपने माइंड को सेटअप करने के लिए योग करो, वैसा है तो हाँ योग अब student के लिए बहुत अच्छा है।
हम्म। आप करते थे योग?
जी जी, मैं सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए जाती थी और फिर योग भी करती थी।
हम्म।
मेरे पापा ने बताया था कि गायत्री मंत्र होता है वो बहुत हेल्पफुल होता है स्टूडेंट के लिए।
हम्म।
अब जो बिलीव करने की बात है, पर मैंने जो मेरे पापा ने बोला वो मैंने बिलीव करा और वो बहुत हेल्पफुल रहता था।
हाँ। हम्म।
कोई भी आप चाहे मंत्र ना बोले तो भी ठीक है, आप पर आप आँख बंद करके या फिर अपना ध्यान लगाइए कुछ सेकंड कुछ मिनट। ये होता था कि आप बीस मिनट लगा पा रहे तो ठीक है, वो बहुत हेल्पफुल होता है और स्टूडेंट को तो योग के तरफ जाना ही चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, सोशल मीडिया को कितना टाइम देते थे? ये इंस्टाग्राम, फेसबुक आप चलाते थे कि तैयारी के दौरान अनइंस्टॉल कर दिया था सब?
जी, मैंने प्रेपरेशन से पहले मैंने एक बार इंस्टा पे आईडी वगैरह बनाई थी, लेकिन फिर मुझे लगा, मैंने ये सोच के बनाई थी कि अप टू डेट रहूँगी मैं, क्योंकि उस पर ये होता है कि स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में लगता है, स्टार्टिंग में बस ये लगता है कि हाँ थोड़ा अप टू डेट कंटेंट मिलेगा, क्या पता एग्जाम में काम आ जाए।
हम्म। उस पर कोई अपडेट नहीं। <laughs> हाँ।
लेकिन ये होता था कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, मिथ है।
हम्म।
स्टूडेंट जो स्टूडेंट्स हैं, अगर जिनका माइंड डेडिकेटेड है अपनी पढ़ाई की तरफ तो वो थोड़ा बहुत अपना दे सकता है टाइम उसको, लेकिन मैंने कभी नहीं दिया। मैंने ना इंस्टा पे थी ना मैं एफबी पे थी, बस व्हाट्सअप जो पढ़ाई के लिए था और टेलीग्राम भी मैंने बाद में पढ़ाई के लिए पीडीएफ्स वगैरह के लिए किया था। क्योंकि एक साल की तो जर्नी होती है, लगभग एक दो साल की जर्नी होती है एसएससी की।
हम्म।
अगर आप हंड्रेड परसेंट लेके करेंगे तो हो जाएगा।
हम्म।
अपना टाइम वेस्ट वेस्ट नहीं करना चाहिए हमें सोशल मीडिया पे, मैं तो यही कहूँगी सर।
हम्म, हम्म। नहीं, बिल्कुल आपने अच्छी बात बोली।
जी।
अच्छा, आपने पूरी तैयारी घर पे रह के करी है कि आप लाइब्रेरी में भी जाते थे?
जी, मैं लाइब्रेरी में एक दिन भी नहीं गई।
हम्म।
मैंने जाके देखा था एक दिन, लेकिन मुझसे वो होल्ड अप जो एनवायरनमेंट है वो होल्ड अप नहीं हो पाया, फिर मैंने ज्वाइन नहीं करी।
हम्म।
मैं मैंने पीजी ले रखी थी रेवाड़ी में, क्योंकि वहाँ पे मेरा कॉलेज था।
हम्म।
मैं कॉलेज में जाती थी और आके फिर पढ़ती थी, यहाँ के रूम पे पढ़ती थी।
रूम पे ही?
जो मेरी रूममेट्स थी वो भी स्टेट एग्ज़ाम की तैयारी करती थी, तो हमारा एनवायरनमेंट ठीक था रूम का, तो मैं लाइब्रेरी कभी ज्वाइन नहीं करी।
हम्म।
मैं यूँ रूम पे पढ़ती थी और विंटर्स में तो धूप तो सबको अच्छा लगता ही है, तो पूरा पूरा दिन जो है धूप में जाता था, छत पे जाता था बिल्कुल जाता था।
छत पे? हम्म। अच्छा, आपके मन में कभी ऑफलाइन कोचिंग करने का विचार नहीं आया?
नहीं सर, क्योंकि ऑनलाइन में इतना मतलब बेटर कंटेंट मिलने लग गया था घर बैठे ही, कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
ऑफलाइन में ये है कि अगर जो टीचर पढ़ा रहे हैं तो काफ़ी टाइप के बच्चे होते हैं, अपर लेवल के भी होते हैं, मिडल लेवल के भी, लोअर लेवल की, तो वो स्पीड इक्वल हो जाती थी वहाँ पे जाके, क्योंकि जाने में भी टाइम लगता था, आने में भी टाइम लगता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये ऑनलाइन जो आया है वो बहुत अच्छा आया है स्टूडेंट्स के लिए, घर पे बैठने के लिए, कि आप घर पे रहो और अपने फुल कंटेंट अपने जो दे रखा है वो पढ़ाई पे, अपना टाइम पढ़ाई पे लगाओ, ये था। और ये है कि जिसकी स्पीड ज़्यादा है तो वो अपनी स्पीड बढ़ा के कर लो, एक दिन में दो वीडियोस देख रहे हो, तीन वीडियोस देख रहे हो, जितनी अपनी स्पीड के अकॉर्डिंग। तो ऑनलाइन का बहुत फ़ायदा होता था।
हम्म। अच्छा, यूट्यूब वाली वीडियो आप टू एक्स थ्री एक्स की स्पीड में देखते थे?
जी, आपकी वीडियोस मैं वन पॉइंट फाइव पे देखती थी वैसे आपकी।
मेरी वीडियो 1.5 में देखते थे?
जी।
स्टार्टिंग मतलब जैसे कि स्टार्टिंग में पड़ता है स्पीड का। हम स्टार्टिंग स्टार्टिंग में तो देख लेते हैं कि टू एक्स पे देख रहे हैं और ईयरफोन लगा के, लेकिन बाद में पता चलता है कि हमारी जो हियरिंग कैपेसिटी है वो थोड़ी डाउन जा रही है।
हम्म। हम्म।
ये मैंने बाद में समझा था।
अच्छा।
बहुत अगर हम पब्लिक प्लेस में जा रहे हैं और कोई हमें धीरे भी बोल रहा है तो हमें सुनाई नहीं देगा नॉर्मली। ये होता है, बहुत बच्चों के साथ होता है कि जो ज़्यादा ईयरफोन लगाते हैं टू एक्स की स्पीड पे देखते हैं।
हम्म।
फिर मैंने धीरे धीरे कम करना स्टार्ट किया कि वन पॉइंट फाइव पे देखना, one point two two five पे देखना है।
हम्म। हम्म।
या लेकिन स्टार्टिंग में यह है कि कुछ महीने तो हो सकता है टू एक्स पे देखी जाए तो टू एक्स पे देखो, अगर सिंपल पे देखी जाए तो सिंपल पे देखो, अपनी स्पीड के अकॉर्डिंग।
हम्म। हम्म, तो मेरी वीडियो आप 1.5 में देखते थे, उस पर समझ में आता था सब कुछ?
जी जी, वन पॉइंट फाइव में देखते थे। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
चलो अच्छी बात है।
<laughs>
तो बहुत अच्छा लगा वंशिका जी से बात करके, और जिन स्टूडेंट्स ने वीडियो देखी होगी उनके मोटिवेशन मिला होगा कि कैसे तैयारी करनी चाहिए, एक साल तक डेडिकेट रह के, फोकस रह के, चाहे आप घर पे पढ़ो और जो भी आपका मोटिवेशन फैक्टर हो, चाहे आपके माँ बाप हो सकते हैं, आपका भाई बहन हो सकता है, आपकी घर की खुद की फाइनेंशियल कंडीशन हो सकती है, एक साल आपको तैयारी में देना पड़ेगा। आप अगर मेहनत से तैयारी करो तो हो सकता है कि आपका भी कहीं कुछ ना कुछ हो जाए अगले साल SSC CGL में। ठीक है भाई, चलिए धन्यवाद, बाय।